नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि पास्पोर्ट में नाम चेंज करने की पूरी परक्रिया क्या है? किस तरह नीज़ पेपर में आपको आर्टीकल लेना है? किस तरह आप पास्पोर्ट सेवा केंडी पर अपना सबसे पहले मैं आपको बता दू आज की डेट में इंडियन पासपोर्ट इशू करवाना रिन्यूवल करवाना बहुत आसान है इंडियन गवर्मेंट ने इतना आसान मना दिया TCS की मदद से कि बहुत अच्छा कॉलबरेशन है आपको पासपोर्ट सेवा वाली बेब साइट पर जाना है यहाँ पर अगर आपका अल्लेडी रिजिस्टेशन नहीं तो रिजिस्टेशन करा लेना है उसके बाद आपको सारी इसके अंदर पासपोर्ट नया इश्यू करवाने की पंद्रासो रुपे फीज है और रेनीवल कराने की पंद्रासो रुपे फीज है मैंने यह दौनों फीज है वहाँ पर पेमेंट कर दी उसके बाद एपोइंट मेंट शैडूल हो जाता है मतलब आप अपने चुकि हम लोग जैपूर का हमारे सबसे नजदीक पड़ता है तो जैपूर का जो पासपोर्ट सेवा केंदर है हम वहाँ पर उस दिन जाना था बीस तारिक को जब हमारा अपॉइंट्मेंट फिक्स था हम 20 तारिक को अप्वाइंट फेपाउंट कर शाओ पर आपको अप्र प्लस जो जो डॉक्मेंट सपोर्टिंग डॉक्मेंट्स वो लेके आए वो सब वो सिस्टम में एंटर कर देता है महावाला व्यक्ति आपको यह बिल्कुल नहीं बताता कि क्या सही है क्या गलत है क्योंकि वे टी-स का एंपलोई होता है उसका काम सिस्टम जो भी रिकोर्ड लेकएर हैं वो फीट करना होता है अब उसके बाद क्ये होता है क्या है कि आपको पारी मांटिक वेरिफिकेशन हो गया डॉक्पेशन डॉक्माटर बियुकेशन, डॉक्मेंट अफ्लोड वगरबा सब वहीं कर लेता है उसके बाद वो आपको बेज देता है gadgeted officer के बाद, मतलब क्या था कि अब तक आप जिन लोगों से deal कर रहे थे, वो थे TCS के employee, अब आप जिस ब्यक्ति से deal करने हैं, वो Indian government का gadgeted officer है, जो की external affair, नविमभाली ministry में एक पत पर employee है, वो last verification में जाता है, जो कुछ detail TCS के employee इसने भरी वो सब उसके system पे populate हो जाती है, कि आपकी क्या details है, वो आपसे normal चीज है पूछता है, आपके जो documents होते है original वो देखता है, अब हमारे साथ यहां पर क्या problem होगी कि तब वो document देखे थे, तो हमें जो नाम डलवाना था papa का, वो श्री बरोसी लाल गर्ग डलवाना था, और पुराने पासपोर्ट पे जो नाम था वो श्री बरोसी लाग था, मम्मी के साथ भी हुआ है, मम्मी का नाम जो हमने जो actually pen card और आदार कार्ट पे सेम करवाना था, इसी वज़े से लिंक हो जाता है, तो हमने शुशीला देवी गर्ग जो पूरा नाम में वो होना था, लेकि आपको दे रहे हैं, जो की सेम नाम से है, तो उन्होंने हमें समझाया, कि आप बिल्कुल सही के रहे हो, आपके दो डोकमेंट है, अगर आपका नया पासपोर्ट बनना होता तो आपको कोई दिक्कत नी होती, लेकिन आपको पुराने पासपोर्ट से नाम चेंच कराना है, तो इसके लिए आपको दो न्यूस पेपर हो में पुब्लिकेशन देना होगा, एक लोकल न्यूस पेपर में और एक इंटरनेशनल न्यूस पेपर में, एक हिंदी न्यूस पेपर में और एक इंग्लिश न्यूस पेपर में, फिर उन्होंने ने कहा, देखिए आपके बाद आपने खाए है थीक है फिर हमारा मेरा हेड़ा कि दो न्यूस पेपर में पब्लिकेशन देना है अब किया किया जाए अब चुकि यह चीज है डेली की तो होती नहीं है जो रहे है फिर मैंने एक्सप्लोर किया तो मैंने काया कि यह काम तीन चार तरीकों से किया जा सकता है पहला कि आप डारेक्ली न्यूस पिपर के ओफिस में चले जाएं, पूरा एक दिन खराब करें, दूसरा न्यूस पिपर बेंडर जो लोकली सप्लाई करते हैं, उनसे कॉंटेक्ट करें, तीसरा न्यूस पिपर एजन्सी की बेप साइट पे चले जाएं, देसे दैंनिक वासक कि newspaper ad agencies के पास जाएंगे तो एक तो बहुत सारे option मिल जाएंगे और जो सबसे सस्ता option मिलेगा वो मैं ले सकता हूँ तो मैंने कहाँ कि यह newspaper agencies google पे search करना शुरू करा गूगल पे मैंने newspaper ad डालेंगे तो शुरू शुरू में आपको जो newspaper लेडिंग newspaper सेंद भारत टाइम नहीं निकवासकर उन सब के article दिखेंगे उसके वाँ तब आप स्क्रॉल करोगे नीचे तो आपको newspaper ad agencies मिल जाएंगे काफी सारी newspaper ad agencies release my ad newspaper ad book my ad इस तरह कि चार पाच agencies मिल जाएंगे तो आप क्या करें दो तीन agencies को select कर लें क्योंकि हर जागे rate अलग अलग आती है तो जो lowest बता रहा है उसी पर ही आप जाएंगे क्योंकि मेरे साथ हो चुगा है शुरू में मैं गया एक पे तो एक ने मुझे 5000 बता है मैंने कार यह क्या है और एक ने Times of India में सिफ 3500 रुपे में मेरा काम कर दिया तो वह वाली चीज है कि वह थोड़ा ध्यान रखें आप अब जैसे यह देखो यह मैंने बुक किये मैंने दो एड़ बुक करें एक 8 मई को एक 9 मई को टाइमस अब इंडिया में मैंने बुक किया उसके मुझे 378 रुपे लगे और एक मैंने किया राजस्तान पत्री का में ग्वालियर संसकरंड में उसमें 888 रुपे लगे तो टोटल मेरा 1100-1200 रुपे में दोनो नीउस्पेपर की पॉब्लिकेशन का काम हो गया अब उसके बाद जो नीउस्पेपर पॉब्लिकेशन में यह देखिए पापा का जो नीउस्पेपर पॉब्लिकेशन हुआ था वो सिंपल एक सिंपल एक लेंग्वेज होती है इसी तरह मैंने मम्मी का पॉब्लिकेशन करवा दिया अब पॉब्लिकेशन के बाद मैंने एपॉइंट्मेंट की डेट फिक्स करवा ली है अब यह जैसे आज 12 मई 2014 है अब हमारी पॉब्लिकेशन की डेट आई है वो एकीस मई 2014 है तो मैंने दोनों की डेट फिक्स करवा दी अब मुझे तब जाना है तो इस तरीके से यह दोनों चीज होगी मेरी अब मैं हमें क्या करना है इसे बेट करना है कि कव हमारी 21 मई की डेट आएगी पापा ममी को मैं पासपोर्ट सेबा है पर लेके जाओंगा और यह बारी बात बिशेश ध्यान रेके निउस पेपर की पूरी की पूरी कॉपी आप ले जाए क्योंकि यूश पेपर एक साथ लेना इस लिए जरूर ही है क्योंकि बैक डेट का निउस पेपर मिलना बहुत मुश्कल है अगर आप यह सो जोचों तो newspaper ले लो बड़ा मुश्किल है कि उसका कोई collection कोई करता नहीं है वो सिब रद्धी के भावी रहता है हाँ आप किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जिसके घर पे newspaper आता है तो तो ठीक है तो इसलिए अपनी एक दो कोई भी बिल्कुल समाल के रख लें नहीं तो आप अच्छी खासी प्रॉलम में आ जाएंगे फ्रेंड्स हमारी कंपनी connecting.frensup पैन इंडिया लोन पर्वाइट करती है बिजनेस लोन और पर्सनल लोन आप अपने किसी भी दोस्त या रेलेटिव की फाइल हमें रेफर कर सकते हैं हम 2% का कमिशन देते हैं लोन डिस्पर्समेंट होने के बार फ्रेंड्स मैंने एक वीडियो बनाया है जिसके अंदर मैंने बताया किस तरह आप स्टेट वेंग आप इंडिया में अपना नाम चैंज करा सकते हैं बैंक अकाउंट के अंदर आपको किन-किन डॉकुमेंट की जदुत पड़ेगी और क इस तरह आपको एप्लिकेशन देनी है बैस सब चीज मैंने इस वीडियो में बताई है आप उपर किलिक करके देख सकते हैं धन्यवार